Hello friend, good morning. कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ बहुत ही अच्छे होंगे, मस्त होंगे और मैं भी एकदम ठीक हूँ। तो आप सभी का नई सुबह नए ब्लॉग में बहुत बहुत स्वागत है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, कंटिन्यू बने रहिएगा और फुल वॉच ज़रूर करिएगा। तो हमारे सुबह के काम हो चुके हैं, हम पाँच बजे उठे थे आज। तो हमने सबसे पहले चूल्हे की putai की, उसके बाद लगाई थी झाड़ू और झाड़ू वाड़ू लगाने के बाद नहा धोकर आ गए हैं। तो हमने चिप्स शाम को ही काट कर रख लिए थे और सुबह जल्दी उठकर सारे काम करके उबलने के लिए रख दिए हैं। तो हमने इधर बड़ा वाला भगोना चढ़ाया था, तो हमने कहा चलो इसमें एक ही बार में उबल जाएंगे। तो एक ही बार में हमने सारे चिप्स भर दिए थे और उबाल लिए हैं। उसके बाद बनाएंगे खाना। तो हमने कहा पहले ये वाला काम निपटा देते हैं, उसके बाद खाना बनाएंगे, क्योंकि काफ़ी फिर टाइम हो जाता तो सूख भी नहीं पाते। इसीलिए सबसे पहले हमने चिप्स अपने उबाल लिए हैं और उसके बाद खाना पीना बनाया था। तो आठ बजे तक ये हमारा काम हो गया था। उसके बाद हमने खाना पीना बनाना शुरू किया था। तो इधर सारे चिप्स हमारे उबल चुके हैं और हमने इधर खटिया पे डाल दिए हैं, एक साड़ी बिछा ली है उसी पे फैला दिए थे। वैसे हमारे यहाँ छत पर जाने के लिए जगह नहीं है, जीना भी नहीं है और वो सीढ़ी भी नहीं है, तो इसीलिए हमने कहा चलो नीचे ही डाल देते हैं। तो हमने यहीं पे डाल दिए थे। हमारे आंगन में पूरा दिन धूप रहती है तो सूख जाएंगे।
तो फ्रेंड अपने
हमने सिर्फ चिप्स ही बनाए थे और भरता वाले जो पापड़ बनाए जाते हैं वो नहीं बनाए थे और ना ही चावल वावल के बनाए थे, क्योंकि उनमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है और अकेले तो मैं बन ही नहीं पाते, बाबू भी परेशान कर लेता है, तो इसीलिए हमने वो नहीं बनाए थे, खाली चिप्स ही बना लिए हैं। और वे वाले हमने अपनी बहन को बोल दिया था कि बना लेना मेरे लिए, तो वो मम्मी बना लेंगी। तो हमने कहा चलो हम चिप्स भी बना लेते हैं।
तो उधर हमारा ये खाना पीना चिप्स।
तो इधर हम आ गए, वाला काम निपट गया था। तो फिर हम आ गए हैं बर्तन धुलने के लिए। तो इधर हमारे बर्तन धुल चुके हैं और उसके बाद आ गए हैं झाड़ू लगाने के लिए। तो झाड़ू लगाते लगाते काफ़ी टाइम हो गया था, क्योंकि खाना पीना बना के और चिप्स वगैरह बना के उसके बाद हमने बाबू की मालिश की थी और बाबू को सुला दिया था। तो फिर बाद में बर्तन धुले थे, तो काफ़ी टाइम हो गया था। बर्तन वर्तन धुल के ही हमने झाड़ू लगाई थी। तो इधर हमारी झाड़ू लग चुकी है, पूरे घर में हमने लगा ली थी। और इधर राख नहीं भरेंगे क्योंकि अभी थोड़ी थोड़ी आग हमें लग रही थी इसमें, और आज बहुत ज़्यादा तेज़ हवा भी चल रही थी।
तो उसके बाद सारे काम निपटा के फिर ये लगभग दो बजे का टाइम है, तो हमने कहा चलो इधर हमारा छूट गया था लीपने के लिए, तो बहुत ज़्यादा इधर खुद गया था, मशीन वशीन लगी है इधर चारा वाली और इधर काफ़ी खुदा था, तो हमने कहा चलो इधर भी फिनिया कर देते हैं थोड़ी, तो गोबर और मिट्टी से लिपाई कर देते हैं। तो इधर हम इसको आज लीप देंगे और फिर कल गेरू और गोबर से लिपाई करेंगे, क्योंकि होली आ गई है तो अब तो पूरा घर ही लीपना पड़ेगा गेरू और गोबर से। और इधर फिनिया कर देंगे तो ठीक हो जाएगा। और पूरा तो हमने लीप चुके थे, पूरा घर लीप चुका था हमारा, इधर थोड़ा सा छूट गया था। तो इधर हमने कहा चलो आज दोपहर में बाबू सो गया था तो इधर भी लिपाई कर देते हैं। तो हमारे सभी यूट्यूब फैमिली को हमारी तरफ से होली की ढेर सारी शुभकामनाएं। आप सभी की होली बहुत ही अच्छे से हो और सभी को बहुत बहुत ढेर सारा प्यार। और आप सभी के यहाँ होली बहुत ही अच्छे से खुशहाली से निपटे। वैसे हमारे यहाँ तो हर साल कुछ ना कुछ हो ही जाता है गांव में, होली में खासकर हो जाता है तो मतलब इतना अच्छा नहीं लगता है होली मनाने में, तो कुछ ना कुछ हर साल गांव में हो ही जाता है। तो हम सोच रहे हैं अब की बार अच्छे से निपटे, सभी की होली अच्छे से निपटे। और इधर हमारा लिप चुका है, थोड़ा सा रह गया है। तो आप सभी ढेर सारा प्यार देना हमारे ब्लॉग में और कंटिन्यू बस ऐसे ही जुड़े रहिएगा हमारे चैनल से। और जो भी भाई बहन हमारे चैनल पर न्यू आते हैं तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दें अगर वीडियो पसंद आए तो। जो भी भाई बहन हमारे चैनल पर नए आए हैं, हम नए जुड़े हैं, तो उनको बहुत सारा प्यार और धन्यवाद आप सभी का जो आप हमारा सपोर्ट कर रहे हैं। और तो आज के ब्लॉग में हमने बिल्कुल भी स्पीड नहीं की है, जैसा हमने ब्लॉग बनाया है वैसा ही एडिट किया है, मतलब नॉर्मल ही, बिल्कुल भी स्पीड नहीं की है। जैसा कि हम जैसा काम कर रहे हैं वैसा ही हमने एडिट कर दिया है ब्लॉग। तो हमारे एक भाई ने बोला था कि स्पीड मत किया करो, तो हमने इसीलिए स्पीड बिल्कुल भी नहीं की है। आज जैसा कि तैसा ही ब्लॉग हमने एडिट कर दिया है। तो आपको कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताना। और हमारे भाई बहन बहुत ही प्यारे प्यारे कमेंट करते हैं, हमें बहुत ही अच्छा लगता है, मतलब एक सुकून सा मिलता है कि हम इतनी मेहनत करते हैं तो कोई हमें कमेंट करके ये तो बताता है कि हाँ हमारा ब्लॉग कैसा लगा, तो हमें बहुत ही अच्छा लगता है। बस आप लोग ऐसे ही कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं हमारा ब्लॉग कैसा है, और कोई गलती हो रही है तो माफ़ करना और बता देना कि मतलब कोई गलती हो, हो भी जाए हमसे। तो आप लोग बताएंगे तो हमें अच्छा लगेगा, हम उसे सुधारने की पूरी कोशिश करेंगे। और तो मेरे प्यारे दोस्तों, इधर हमारे लकड़ी कंडा जो भी हैं इधर ही हम रख देते हैं। तो इधर कोई काम नहीं रहता है, एक कोने में इधर जगह खाली पड़ी रहती है। तो यहाँ पर हमारे लकड़ी कंडा और फट्टा वगैरह बोरियां जो भी हैं फालतू वाली खाली होती हैं, खाद वाली, तो इधर चटनी बनी हुई है, यहीं पे सारी चीज़ें रख देते हैं। और इधर ही मशीन लगी है, चारा मशीन हमारी। तो और कहीं नहीं जगह है रखने के लिए, तो इधर कोने में रख देते हैं। तो इधर हमने लिपाई कर दी है और आप लोग देख सकते हैं कि खुले घर में कितना ज़्यादा दिक्कत होती है, मतलब बहुत ही हम लोग परेशानी से रहते हैं। ये देखिए हवा इतनी तेज़ चल रही है, जितने भी कपड़े सुखाने के लिए टंगे थे तो सारे कपड़े पूरे आंगन में फैल गए हैं। और मतलब इतनी मेहनत से झाड़ू लगाते हैं हम, और इतने बड़े घर में तो आधा घंटा तो लग ही जाता है झाड़ू लगाते लगाते, एक तरफ से लगाओ तो हवा चलती है ना तो पूरे घर में कूड़ा फैल जाता है। तो मतलब बहुत ही गुस्सा सा आता है और बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो दो तीन बार झाड़ू लगाते हैं और इतना गंदा हो जाता है, अगर कोई आ जाए तो यही बोले कि इनके यहाँ झाड़ू नहीं लगाई गई है। तो आज इतनी तेज़ हवा ही चल रही थी तो पूरे घर में कपड़े भी फैल गए थे और कूड़ा भी आ गया था, बहुत ज़्यादा खुला है तो हवा की वजह से पूरे घर में गंदा हो गया था। इतनी मेहनत से झाड़ू लगाई और सब कुछ साफ किया तो पूरे घर में गंदा कर दिया था हवा की वजह से। हवा बहुत तेज़ चल रही थी आज, तो हमने इसीलिए कपड़े दोपहर में ही उठा लिए थे। हमने कहा गंदे हो जाएंगे तो सारे कपड़े नीचे गिर गए थे। तो इधर हम कपड़े अपने घर ही करके रख देते हैं और उसके बाद बाकी के काम करेंगे। तो हमने अपना रूम वूम तो साफ़ कर लिया है और बाहर की तरफ ही थोड़ी बहुत साफ़ सफाई रह गई है और तो बाकी खुला है, बस बरामदे में थोड़ा जाला वाला छुटाना है और अलमारी है एक दो, उनको साफ़ कर लेंगे। और, और कहीं तो मतलब और तो पूरा खुला हुआ है, बस सिर्फ नीचे नीचे ही झाड़ू लगानी है। तो वो हम कल कर लेंगे, जब लिपाई करेंगे तुरंत ही साफ़ कर लेंगे। और हमने पर्दे वगैरह धुल के वो, वो भी लगा दिए हैं, क्योंकि जो काम तुरंत कर लो तो सही रहता है। निपट गए हैं काम हमारे, तो बस सिर्फ लीपना रह गया है थोड़ा, बस झाड़ू वाड़ू बाहर लगा देंगे, जाला छुटा देंगे। और इधर हमारे कपड़े घर ही हो गए हैं, कपड़े उठा के रख देंगे। और आप सभी को हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। और जो भी भाई बहन हमारे चैनल पर न्यू आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और कल फिर मिलेंगे एक नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए नमस्ते।